इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है झारखंड से। झारखंड सरकार ने एक नई गाइडलाइन जारी की है। आपको बताते चले कि झारखंड सरकार ने जो लॉकडाउन की अवधि है वो बढ़ा दी है। अब 31 मई तक उसको बढ़ाकर कर दी गई है, यानी कि पूरे झारखंड में अब 31 मई तक लॉकडाउन रहेगी। कोरोना के बढ़ते संक्रमित मरीजों की संख्या को देखते हुए झारखंड सरकार यानी कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक बड़ा फैसला लिया है। बताते चले कि झारखंड के ग्रामीण इलाकों में लगातार कोरोना पॉजिटिव मरीज बढ़ रहे थे और इसी के मद्देनजर वहां के सीएम हेमंत सोरेन ने एक बड़ा फैसला लिया और जो डेट थी, जो तिथि थी लॉकडाउन की, उस तिथि को आगे बढ़ाते हुए अब 31 मई तक के लिए झारखंड में पूरी तरीके से लॉकडाउन कर दी है। लेकिन आपको बताते चले कि जो आवश्यक चीज़ों की जो दुकानें हैं वो खुलेंगी, जैसे दूध की दुकानें हैं, दवा की दुकानें हैं, इमरजेंसी जो सेवाएं हैं वो वो सभी प्रकार की सेवाएं जो आवश्यक चीज़ें हैं उनकी दुकानें खुलेंगी, मीट की दुकानें खुलेंगी, सब्जी की दुकानें खुलेंगी, उसके लिए कुछ टाइमिंग निर्धारित की गई है। तो ये बड़ी खबर है झारखंड से जो निकल करके सामने आ रही है कि 31 मई तक अब लॉकडाउन कर दिया गया है और झारखंड की सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। अब बढ़ते संक्रमित मरीजों की संख्या को देखते हुए लगातार जो कोरोना पॉजिटिव की मौत हो रही है, इन सभी चीज़ों पर ख्याल रखते हुए हाई लेवल मीटिंग की और हाई लेवल मीटिंग के बाद से बड़ा फैसला लिया है झारखंड सरकार ने और एक बड़ा फैसला लेते हुए 31 मई तक के लिए लॉकडाउन की बड़ी घोषणा कर दी है। तो आपको हम बताते चले कि झारखंड में फिर से 31 मई तक के लिए पूरी तरीके से लॉकडाउन हो गया, उसकी अवधि बढ़ा दी गई। वो अवधि जो थी वो उसको बढ़ा करके 31 मई तक के लिए कर दी गई है। तो ये अब तक की सबसे बड़ी खबर आ रही है, क्योंकि लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों की जो संख्या है वो दिन प्रतिदिन बढ़ रही थी और इसी के मद्देनजर झारखंड सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सीएम हेमंत सोरेन के द्वारा यह बड़ा फैसला लिया गया है कि अब 31 मई तक के झारखंड में पूरी तरीके से लॉकडाउन रहेगा। ग्रामीण इलाकों में भी तेजी के साथ कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ रही है। ऐसे में रोकथाम करने के लिए लॉकडाउन 31 मई तक लगा दी गई है ताकि कोरोना मरीजों की संख्या घटी और घटे और चैन को तोड़ा जा सके।